आप देख रहे हैं सबरंग कलर्स ऑफ लाइफ।
नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की। नमस्कार, मैं रुचि शर्मा, आप देख रहे हैं Sabrang Samachar और अभी मैं आपके समक्ष खड़ी हूँ राधाकृष्ण मंदिर के सामने। जी हाँ, आज जन्माष्टमी है और श्री हरि विष्णु का आठवां अवतार जो है वो कृष्ण के रूप में है। तो यहाँ राधाकृष्ण मंदिर के समक्ष मैं खड़ी हूँ और यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि इस बार की जो जन्माष्टमी है वो सबसे अलग है। इस कोरोना की वैश्विक महामारी में ऐसे तो देशवासी काफ़ी उत्साहित हैं, लेकिन इस वैश्विक महामारी के चलते लोग मंदिरों के दर्शन मंदिरों में नहीं आएंगे, वर्चुअल दर्शन करेंगे। लेकिन फिर भी यहाँ पर एक छोटा सा बच्चा जो है वो दर्शन के लिए आया है। तो आइए हम इनसे बात करते हैं और जानते हैं। क्या नाम है बेटा आपका?
मेरा नाम वैभव तलेजा है।
वैभव तलेजा जी, आप यहाँ भगवान के दर्शन करने आए हैं?
हाँ,
अच्छा, आज क्या है, क्या त्योहार है?
आज जन्माष्टमी का त्यौहार है।
अच्छा, जन्माष्टमी पर कुछ आप सुनाना चाहते हैं?
हम्म मैं एक भजन सुनाना चाहता हूँ।
जी बोलिए।
ये प्रार्थना दिल की बेकार नहीं होगी, ये प्रार्थना दिल की बेकार नहीं होगी, पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी, पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी।
धन्यवाद बेटा। तो ये जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो भी काफ़ी उत्साहित हैं। तो आइए हम बात करते हैं मंदिर के अध्यक्ष से कि इस बार की जो कोरोना की वैश्विक महामारी में इस वर्ष की जो जन्माष्टमी है वो कितना अलग है। तो सर नमस्कार, Sabrang Samachar में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, इस बार की जन्माष्टमी के बारे में बताएं कि क्या मंदिर में क्या आ, क्या कैसे पूजा पाठ का कार्यक्रम होता है।
देखिए, वैसे तो लॉकडाउन चल रहा है, लोगों का आना जाना तो बिल्कुल ही निषेध किया हुआ है, लेकिन जो इसके नियम हैं, पूजा पाठ के जो विधि है, वो सुचारू रूप से ब्राह्मणों द्वारा की की जा रही है। आज जन्माष्टमी के दिन अभी ग्यारह बजे से दो बजे तक श्रीमद् भागवत गीता का अठारह अध्याय का मूल पाठ पंडितों द्वारा किया गया। अब रात्रि में नौ बजे से फिर पूजा शुरू होगी और पंचामृत अभिषेक वगैरह के बाद उनका पौने बारह बजे लगभग गर्भ गर्भगृह स्तुति शुरू हो जाएगी और बारह बज के पाँच मिनट में उनके दर्शन होंगे। प्रसाद वगैरह का किसी तरह का वितरण का हम लोग ने ये प्रोग्राम नहीं किया है और जो प्रसाद बनेगा मंदिर में ही बनेगा, मंदिर के सेवादार और ब्राह्मणों द्वारा ही बनेगा, उसी का ही भोग लगेगा।
धन्यवाद।
धन्यवाद। अभी आपने सुना मंदिर के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने क्या कहा, इस कोरोना की वैश्विक महामारी में इस बार की जन्माष्टमी जो है वो सबसे अलग मनाई जा रही है। तो हम और भी कुछ लोगों से मिलेंगे और जानेंगे कि इस बार की जन्माष्टमी वो किस तरह से मना रहे हैं, जन्माष्टमी कैसी हो रही है, वर्चुअल कैसे भक्त दर्शन कर पाएंगे।
इस बार का समस्त धार्मिक आयोजन लॉकडाउन के कारण पूरी स्थगित है, बहुत फीका है। और लोग जितने भी तरह का ये झारखंड के ऐतिहासिक श्री राधाकृष्ण मंदिर कृष्णनगर कॉलोनी, इस मंदिर का विशिष्ट स्थान है। खासकर जन्माष्टमी यहाँ इतने धूमधाम से मनाया जाता है कि लाखों लोग आते हैं। लेकिन आज के दिन में आप खुद देख रहे हैं कि इस जगह का स्थल क्या है। बाहर से भजन आते हैं, यहाँ के लोग अपने कलाकार हैं, यहाँ कितने तरह के आयोजन होते हैं जो सारी स्थगित है। लेकिन झारखंड सरकार, सुप्रीम कोर्ट ने बाबा देव देवघर धाम में जो सुप्रीम कोर्ट आदेश दिए कि सीमित संख्या में दर्शनार्थियों को अनुमति देना चाहिए, वो पूरे ऑल इंडिया सभी मंदिर में लागू है।